दोस्तो आज मैं बात करने वाला हूँ कार्गो के उपर आप कोई से समान बेचते हैं इंडिया, बंगलादेश, पाकिस्तान, नेपाल, स्रीलंका तो कम से कम कितना समान होना चाहिए एक किलो कार्गो का कितना पैसा है और कितने दिन में समान घर पे पहुचता है रास्ते में स हुच रहे और एक युख्दामां के समान पो जो सिलंका भीज रही है तो एककर ना समान बेच रही हैugenे है कि इसकी से पचאस क дело हम इंडिया भेजेंगे एक किलो समान का पांफ्सो पचास फिलिस है है इस बहुत तक है इस प्लाइन सिर्प सो फिलिस एक डिना." प्रसक्राइब लेकिन दोस्तों सी लंकर कर जो है और मीटर के साब होता है कि यह बहुत सस्ता समान जा रहा है एंडिया की बाढ़ करते हैं दोस्तो तो एक किलो समान का 550 फिस लेंगे सी कार्गो में दोस्तों यह समान पैक हो रहा है C Lung का जाने के लिए और ये जो है 2 मीटर का संदूठ है और ये कमपनी के अदमी पैक कर रहे हैं दोस्तो पैक कराने के 2 दिना लेंगे एक अदमी 3 आदमी है 6 दिना लेंगे एक घर का ड्रैबर है और ये अंटी का समान है खास बात ये है दोस्तो कि ये समान तौला नहीं जाएगा यानि वजन नहीं होगा मीटर के साब से जाएगा इसमें ये चाहे पत्थर भल ले ये चाहे रूई भल ले इनका मीटर के साब से रेट रहेगा दो मीटर के संदूप का रेट है 55 दिनार 55 केडी एक किलो समान दोस्तों अगर हम इंडिया भेचते हैं, तो एक किलो समान का एक दिनार 100 फिलिस, एक दिनार 200 फिलिस एर कार्गो का है, अगर हम सी कार्गो यानि पानी जहां से भेचते हैं, तो एक किलो समान का 550 फिलिस है, इस तरह के दोसो कार्टन होता है, दोस्तो अगर हम इंडिया कार्गो करते है तो कम से कम हमारा समान 20 क्लो होना चाहिए, अगर 20 क्लो से कम है तो हमारा 20 धिनार के पड़ेगा, ज्यादा ज्यादा दोस्तों एक काटून में 30 क्लो का उजन होना चाहिए, आप जितना मर्जी भेज सकते हैं, जैकिन एक काटून में 30 क्लो उजन होना चाहिए, इसे ज्यादा केसाब से है। दोस्तो और हम सी कार को घ्चते हैं इंडिया तो एक किलो समान का 550 फिलिस यानि दो किलो समान का podia एक दिनार घ् Owen एक कम से कम 20 क्लो समान हो गया दोस्तो तब ही अमारा और समान जाएगा। और उपर ये छी लेते हैं और इसके उपर दोस्तों अगर हमारा इलेक्टेनिक समाह है जैसे कि टार्च लाइट तो इसका अलग से चार्ज लेंगे इसमें दोस्तों ख़रने पिने के समान गैस शुला पेपसी चीनी चावल सब कुछ अंटेने से डाल दिया है इसके अंदर अब बात करते हैं दोस्तों अगर लोग घर पे आते हैं समान लेने के लिए तो क्या इस्टरा पैसा पड़ेगा या आप ओपिस में जाकर देके आते हैं तो क्या कम पैसा पड़ेगा तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों सेम रेट है आप चाहें तो ओपिस जाके दियाएं और चाहें तो इनको फोन कटे के घर पर बुला लें हाँ आपका ही दोर है जाकूर में है जहां पर यह नहीं जाते हैं वहाँ पर आप बुलाएंगे तो इनका पांच दिनार इस्ट्रार चार्ज लगेगा दोस्तो कितने दिन में समान एक घर पहुचता है पहले बात करते हैं सी करगो का याली पानी वाले जहास का तो यह दोस्तो तीन मेन के टायम लेते हैं और एक मेना सव मेने के अंदर-अंदर समान पहुचा देते हैं अगर आप एर कार्कोर से बेचते हैं तो एक हफते के अंदर समान आपके घर हफता से दस दिन के अंदर अंदर समान पहुच जाता है मैंने भी कई बार भेज़ जा है कभी कभी दोस्तों दस दिन से ज़्यादा भी लग जाता है उसकारण ये है जो गुदाम में समान गया है वो समान चला जाता है उसके बाद लेने आते हैं तो मेरा समान लगे गुदाम में रख दिया अब जब उनका समान पूरा हो गया तभी जाएगा दोस्तों तो इस वज़े से लेट भी हो सकता है 20 पैसा दे रही है 55 दिना दे रही है ये सी कार्गो का और 25 दिना देंगी ये संदूख का अपना एड्रस अपने पासफोर्ट से देंगी और जिसके नाम से भेज रही है उसका नाम बताएंगी समान पहुच जाएगा देड में के अंदर अंदर दोस्तो बात करते हैं आप समान भेज रहे हैं राष्टे में नक्षान हो जाता है जैसे की तूट जाता है कुछ हो जाता है तो उसका क्या हो जाए दोस्तों आप नया समय भेज रहे हैं और उसका बिल है आपके पास तो समान जब आपके आपके जाता है खोलते समय आप वीडियो बना लीजिए उसके बाद में वीडियो इनको दीजिए जितना नक्सार होगे दोस्तों ये निसन भरेंगे यानि जो समान तूट गया है आपका उस समान का बिल इनको दीजिए वो समान का पैसा ये देंगे आपके इनकी फुल जुमेदाई रहती ही दोस्तों तो इस तरह समान दोस्तों जाता है चाहे पिर वो इंडिया भेजें नेपाल भेजें पाकिस्तान भेजें बंगलादेस भेजें या स्री लंका भेजें टैम एक जितना लगता है